घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में जो नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं, वो एक हफ्ते के अंदर यानी सात दिन के अंदर आपका पाँच के जी वजन कम कर सकता है। बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, दुनिया भर में कई लोग मोटापे और एक्सेस वेट से बहुत परेशान हैं। वह इससे छुटकारा पाने के लिए कोई भी कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं। अगर आप भी उन लोगों में से एक हैं तो आप चिंता ना करें, आपकी समस्या का समाधान आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं। मोटापा दोस्तों कई बीमारियों की जड़ है, यह सभी जानते हैं, लेकिन इससे मुक्ति पाना इतना आसान भी नहीं है। मोटापे को बढ़ाना, पेट के ऊपर चर्बी बढ़ाना, ये बड़ा आसान सा काम है। जंक फूड खाओ, कोल्ड ड्रिंक पियो और तली हुई चीज़ें, ज़्यादा घी तेल वाली चीज़ें खाएं, बस कुछ ही दिन में वजन बढ़ जाता है। लेकिन इसको घटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत मेहनत और बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अगर आप अपने बढ़ते पेट से परेशान हो गए हैं तो आपकी इस समस्या को समझाते हुए, इस चीज़ को समझते हुए हम आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं जो मात्र एक हफ्ते में पाँच किलो तक वजन कम करने में आपकी सहायता करेगा। तो दोस्तों, आप इंतजार ना करें और आज से ही इस नुस्खे को शुरू कर दें। इस नुस्खे को आज हम शेयर करने जा रहे हैं आपके साथ। वो वजन कम करने का साथ-साथ आपके डायबिटीज़ और जो दिल की बीमारियां हैं उन गंभीर रोगों को भी ये दूर करेगा। आपको दोस्तों पता ही है, जब वजन बढ़ जाता है शरीर का, शरीर में फैट एक्स्ट्रा जमा होने लगती है तो दिल की बीमारियां और शुगर की बीमारी खुद ब खुद चली आती हैं। तो इन दोनों बीमारियों के लिए भी ये दवा जो नुस्खा हम आपको बता रहे हैं, ये उनके लिए भी बहुत गजब का काम करता है। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए करीब साढ़े सात सौ ग्राम पानी। आप देख रहे हैं ये भगोने में हमने इस पैन में लिया है, पानी लिया है और इसमें हमें मिलाना है एक नींबू का रस। एक मीडियम साइज का नींबू ले लें, ये हमने लिया है, एक नींबू ले लिया है इस साइज का और इसके हमने दो पीस पहले से ही कर लिए, ठीक है। इसके अंदर हम नींबू का रस डालेंगे और इसमें आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डालना है, ठीक है, सिर्फ आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं। और आधा चम्मच डालेंगे हम अदरक का कुटा हुआ पाउडर, पेस्ट बनाकर इसको डाल सकते हैं या फिर इसको मोटा मोटा दरदरा कूट ले और इसका एक चम्मच इसमें डालना है, ठीक है। और यदि आपको अदरक का रस निकल निकला हुआ निकाल लें, उसको निकला हुआ मिल जाए तो आप एक चम्मच के बजाय उसमें आधा चम्मच ही अदरक का पाउडर डालें। और इसमें हम डालेंगे सिर्फ एक चुटकी लाल मिर्च, ठीक है। ये लाल मिर्च है, लाल मिर्च लाल मिर्च डालेंगे इसमें, ठीक है। अब इसमें एक एक करके सारी चीज़ों का मिश्रण करते हैं। ये हमारा पानी रहा और ये जो है इसको हम कहेंगे weight loss करने वाली चाय। इस ड्रिंक को बनाना, इस चाय को बनाना बहुत आसान है। जैसे चाय रोज बनती है हमारे घर में, बस वैसे ही बनाना है। इसमें ये पानी है, इसमें डालनी है सारी चीज़ें और जो हमने सामग्री अभी आपको बताई वो डालकर इसको थोड़ी सी देर के लिए उबालना है। कुछ मिनटों बाद इस मिश्रण को आग से फिर हटा लें और ठंडा होने दें, हल्का गुनगुना रहने दें और चाय की तरह इसको पीना है। दिन में तीन बार में पीना है, एक ही बार बना लेना है और दिन में फिर तीन बार इसको पीना है, ढाई सौ ढाई सौ ग्राम, ठीक है, एक एक पाव। अब देखते हैं इसको बना बता बनाते कैसे हैं। अब जो चीज़ें हमने बताई हैं आपको एक एक करके इस पानी में आप डाल लो। सबसे पहले हम इसमें डाल लेंगे नींबू। ये नींबू डाल रहे हैं हम इसके अंदर। इसके अंदर यदि बीज आ जाए तो बीज निकाल देना। वैसे भी लास्ट में छानना तो है, तो ऐसी कोई चिंता की नहीं है बात, इजी, इसमें बीज गिर भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये हमने एक नींबू का रस इसमें पूरा डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। और आधा चम्मच अदरक का पाउडर या कुटा हुआ अदरक एक चम्मच, ठीक है। क्वांटिटी पे ध्यान रखें, इतना कुटा हुआ अदरक डाल दिया हमने इसमें। और इसमें हम डालेंगे सिर्फ चुटकी भर लाल मिर्च। लाल मिर्च ज़्यादा नहीं डालनी है, सिर्फ एक चुटकी लाल मिर्च। इसको मिक्स करना है।
मिक्स करके अब दोस्तों इसको थोड़ा गर्म करना है। गर्म कर लें इसको और इसको फिर एक जब हल्का सा ये गर्म हो जाए, उबाल इसमें आ जाए तो आप इसको आँच से उतार लें, स्टोव से उतार लें और इसको किसी दूसरे बर्तन में छान कर रख लें। बस इसमें से आपको 250 ग्राम सुबह और 250 ग्राम दोपहर को और 250 ग्राम आपको रात को इसको लेना है, ठीक है। इसी तरह से सुबह आप लेंगे इसको खाली पेट और दोपहर को लेंगे खाना खाने से आधा घंटे पहले, और रात में जब आप लेंगे तो रात में भी आप इसको खाना खाने से आधा घंटा पहले लेंगे। दोस्तों यकीन मानिए कि दो दिन के अंदर अंदर ही आपको इसके रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे। बहुत तेज़ी से आपका वजन कम होगा, pet ki charbi कम होगी और बहुत ही जल्दी एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके वजन को काफ़ी हद तक कम कर देगी ये। और जो रिजल्ट आपको लेने हैं तो इसके लिए आप इसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं कुछ और दिन अच्छा रिजल्ट पाने के लिए। वैसे तो एक हफ्ते के बाद शायद आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक हफ्ते के अंदर अंदर ही आपका कम से कम पाँच के जी वजन ये कम कर देगा नुस्खा। ये चाय बहुत ही गजब की है आपके डायबिटीज़ के लिए भी और हार्ट डिसीज के लिए भी, दिल की बीमारियों के लिए भी। इसके साइड इफेक्ट बिल्कुल नहीं है। जो हमने इसमें चीज़ें इस्तेमाल की हैं सारी की सारी नेचुरल हैं और सबकी सारी की सारी चीज़ें आपके किचन में भी मौजूद हैं। कहीं से भी आपको कुछ बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस ध्यान रहे कि ये नुस्खा पूरे दिन में सुबह एक बार बना लें और सुबह से शाम तक इसको हल्का गुनगुना सर्व करना है। इसको हल्का गुनगुना ही लेना है, ठंडा ना लें, लेकिन आप इसको सुबह बनाकर रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं पूरे दिन के लिए। और इसको तीन हिस्सों में बांटकर, इस पानी को, इस चाय को तीन हिस्सों में बांटकर आप तीन बार इसको ले सकते हैं। सुबह खाली पेट लें, दोपहर को खाना खाने से पहले आधा घंटा पहले लें और रात को भी खाना खाने से आधा घंटा पहले लें। बस इस चाय का सेवन करें और इस बड़ी से बड़ी समस्या जो है आपकी वजन की, मोटापे की और पेट के ऊपर, कमर के ऊपर जो चर्बी है उसकी आपको बहुत आसानी से राहत मिल जाएगी, आप छुटकारा पा पाएंगे इससे। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो, हमारा ये नुस्खा आपको जो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी इसको शेयर कर सकते हैं। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।